शीला रावन का बड़ा खुला से बलूच नेता करेंगे पाकिस्तान का परदाफाश बलूचिस्तान की दर्दनाग दास्ताश शीला है और उन्होंने खोली है पाकिस्तान के पूल कि किस तरह से बलूच नेताश बोलेंगे बरहम दग बुक्ती महरान मरी जैसे बड़े नेता सुनाएंगे पाकिस्तानी फौज और आतंकवादियों की कनिक्शन की कहानी एबी पी न्यूज पर बलूच नेताश जो अपने घर छोड़कर विदेशों में शरणार्थियों की जिन्दगी जीने को मजबूर हैं कि जिनके अपने घर शीशे के हों उन्हें दूसरों पर पत्थर नहीं पेंकने जाही है देश की विदेश मंतरी सुष्मा स्वराज ने संयुक्त राष्ट में दुनिया को बताया कि बलूच ने पाकस्तान किस तरह से जुल्म ढा रहा है बलूचों का खून बहाया जा रहा है बलूच नेताओं की हत्या की जा रही है पिछले कुछ दिनों से बलूचिस्तान के लोगों ने गिलगीट के लोगों ने पाक अक्यूपाइड कश्मीर के लोगों ने जिस प्रकार से मेरा अभार व्यक्त किया है जिस धर्ति को मैंने देखा नहीं है जिन लोगों को विशे में मेरी कभी मुलाकात नहीं हुई लेकिन ऐसे दूर सुदूर बैठे हुए लोग हिंदुस्तान के एक प्रधान मंत्री को अभिनंदन करते हैं बलूचिस्तान में पाकिस्तान के जुल्मों सित्म की हजारों कहानिया है ऐसे ही कुछ दर्धनाख कहानियों पर से आज परदा उठाएंगी एबीपी न्यूज रिपोर्टर शीला रावल इस समय स्विचलन के जिनिवा शहर में सैयुक्त रास्टर महासबा के बाहर हो इसी यूएन के मुख्याले में पाकिस्तान सारी दुनिया के सामने जूट का खेल खेल रहा है कश्मीर के नाम पर सारी दुनिया को बर्ग लाने की नाकाम कोशिश कर रहा है आतंग को फैलाने वाला देश आतंग के शिकार होने का रोना रोता है और इसी के नाम पर अपनी द्वस्त हुई अर्थव्यवस्ता को जिन्दा रखने के लिए दुनिया से भीख मागता है जो देश आतंका गड़ बन चुका है वो देश किस तरह UN में दुश्प्रचार कर रहा है ABP News उसे आज बेनिकाब करेगा पाकिस्तान के अत्याचार की आखों देखी सुनाएंगे बलुचिस्तान के बड़े नेता ये वो नेता है जो पाकिस्तान की नजर में most wanted है लेकिन ये लोग बलुचिस्तान की आजादी की लड़ाई पूरी दुनिया से लड़ रहे हैं मेरा पूरा नेशन बलुच कौम पाकिस्तान के साथ रहना नहीं चाहता है वो एपी सेंटर आफ टेरिजम है एक्सपोर्टर आफ नुक्लियर वेटरंस है एक्सपोर्टर आफ टेरिस है एक्सपोर्टर आफ ड्रग्स है मतलब जो भी खराबी इस रीजन में और दुनिया में वो फैलता पाकिस्तान से पाकिस्तान एक ऐसा कैंसर है जो इन्फ्लूएंजा जैसे फैल रहा है हमारे गरों पर बंबारी की गई इंडिस्क्रिमिनेट बंबारी की गई हम बच्चों के साथ चोटे मोटे जो भी थें सामान वगेरा सब कुछ घर बार बिल्कुल वैसे चोड़ कर हम अपने बच्चों के साथ अपने ओरतों के साथ निकल गए लग्ने बंब छे मिने तक नो ने मुझे अंधेरे कमरे में रखा है पाकिस्तान के कबशे से पहले बड़ी आबारी शिया मुसल्मानों की थी लेकिन पिछले दस सालों में पाकिस्तानी सेना करीब 20 हजार बलूचों को मार चुकी है पाकिस्तान जान बूच कर यहां पंजाब और दूसरे इलाकों से लाकर लोगों को बसा रहा है तक हो गए हैं बड़ी आबादी अब सुन्मी मुसल्मानों की हो गई है बलूच ताकत वरना हो जाएं इसलिए पाकिस्तानी सेना यहां अत्याचार करती है सरकार की और से सेना को भीवाँ जुल्म भाने की छूट मिल गई है बलूचों को जान से मारना और उनकी घरों को जलाकर राह कर देना यहां आम बात है 27 मार्श 1948 को पाकिस्तान ने फौज और हत्यार के दम पर बलूचस्तान को अपने में मिला लिया पाकिस्तान के लिए बलूचस्तान सोने की चिडिया है क्योंकि पूरे पाकिस्तान का एक तिहाई प्राकृतिक गैस यहीं से निकलता है तेल की भी बड़े भंडार यहां मौजूद है सैक्रों खानों से यहां सोना निकाला जा रहा है तामबे की भी बड़े भंडार हैं यूरेनियम भी यहां की धर्ती में पाया जाता है बलुचिस्तान की जिस खनित संपता से पाकिस्तान और चीन अर्बो डॉलर कमा रहे हैं वही बलुचिस्तान सबसे पिछड़ा इलाका भी है पाकिस्तान सइक्त रष्ट में कश्मीर पर पूरी दुनिया से जुट बोलता है लेकिन जब बात बलुचिस्तान की होती है तो वो उसे अपना अंद्रूनी मसला बताता है लेकिन आज पाकिस्तान की हैवानियत के शिकार बलुचिस्तान की लोग ही करेंगे पाकिस्तान का परदाफाश ही है कि सुनकर ही रॉंग्टे खड़े हो जाते हैं नाम पराहमदग बुक्टी पाकिस्तान से आजादी की मांग कर रहे बलूचों का सबसे बड़ा और जाना पहचाना नेता बुक्टी ने पिछले दस सालों से पाकिस्तान की जमीन पर कदम भी नहीं रखा है क्योंकि पाकिस्तान बुक्टी के खून का प्यासा है पाकिस्तान ने नजाने कितनी बार बुक्टी को मारने की कोशिश की A.B.P. News के कैमरे पर बुक्ती ने सुनाई पाकिस्तान के जल्म की पूरी कहानी हम स्कूल नहीं जा सकते थे, घर में थे, हमारे सारे फैमिली घर तक मैदूद थे और क्योंके वो कुछ भी कर सकते हैं, I.S.S.I.E. और पाकिस्तानी आर्मी बलूच रिपब्लिकन पार्टी के अध्यक्ष बरहाम तक बुक्ती का बच्पन पाकिस्तानी खौफ के साहे में बीता उस वक्त वो बलूचिस्तान के डेरा बुक्ती में रहा करते थे उनके बाबा नवाब अक्बर शहवाज खान बukटी बलूचितान के बुकटी कभीले के सरदार थे पिता की मौत हो जाने की वज़ा से परहम तक बुकटी का बच्पन अपने बाबा के साथ ही बीता अकपर बुक्ती पाकिस्तान से बलूचों की आजादी की लड़ाई लड़ रहे थे इसलिए वो पाकिस्तानी सरकार के निशाने पर थे जनरल परवेज की गवर्मेंट आई जनरल परवेज मुशर्फ की उन्हों ने ये फैसला किया कि अभी डारेक्ट अटेक करके जो बलूच मुवमेंट है इसको खतम करना है वन्स फॉर आल और माई ग्रेंट फादर वोज लीडिंग दे मुवमेंट तो उन्होंने ट्वैंटी फिफ्ट सब्सक्राइब करना है और मेरी सिस्टर जो थी वो उनको दो स्प्लिंटर लगे एक पैर में और एक हाथ में बाकी हम निकल गए हर कोई भाग रहा था कोई इदर कोई उदर तो निकल गए अगबर बुक्टी इस हमले में तो बच गए लेकिन छे महीने बाद ही उन पर दूसरा बड़ा हमला हुआ बराम तक बुक्टी उस वक्ट भी अपने बाबा के साथ ही बलुचिस्तान के डेरा बुक्टी में मौजूद थे इसी दौरान एक गुफा में उनके बाबा अकपर बुक्टी की हत्या कर दी गई 26 अगस 2006 को हुई इस हत्या के बाद बराम तक बुक्टी करीब 45 दिनों तक पैदल चल कर अफगानिस्तान पहुचे इस दौरान उनकी भी ज़़ान लेने की कोशिश की गई एक बार तो मुझे याद है मैं राप को मैसेज कर रहा था सिर्फ अपने फैमली को तो मैंने एक सेटलाइट फोन खोल के मैसेज दी क्यूंकि उन्होंने ऐसे ही एक अफवा कर दिया कि मैं मारा गया हूँ तो मैंने उसरे फोन को एक कॉल की मेरे करना मैं 20-30 सेकंड बात की और कहा कि I'm fine तो उसके बाद 45 मिनिट बाद जेट्स आए और पूरे उस जगह पर बॉंबिंग की जहां पर मैंने बात की बलुचिस्तान के लोगों की लडाई को जारी रखने के लिए बुक्टी अपने परिवार को पाकिस्तान में जोड़कर अफगानिस्तान चले गए तो पाकिस्तान में उनके परिवार को धंक्या दी जाने लगी मेरी मदर और मेरी वाइफ और बच्चे सब कोईटा में थे तो उनको भी काफी अटेंशन थी क्योंके वो आर्मी वाले फोन करके थ्रेट देते थे आएंगें पकड़ेंगें ये करेंगें वो करेंगें गालियां अब्यूजिव लेंगवेज मेरी सिस्टर थी बड़ी वो पाकिस्तान में थी और 2010 को उनको मारा गया वहाँ पर I.S.I. ने और कराची में जब वो अपने गर से निकल के किसी शादी में जा रही थी तो उनको उनकी बेटी के साथ पकड़ा रोका और गाड़ी से निकाल कर मारा पाकिस्तान से दूर रहकर भी बुक्टी आज बलूचों के संघर्ष की सबसे मजबूत आवाज बन चुके हैं और अब वो चाहते हैं कि भारत उन्हें रजनीतिक शरर दे और पाकिस्तानी जुर्म का शिकार बन रहे बलूचों की मदद करे जनीवा से शीला रावल की रिपोर्ट बलूचिस्तान का एक और बड़ा नाम है महरान मर्री महरान स्युक्त राश में बलूचिस्तान का बुद्दा जोर शोर से उठा रहे हैं मर्री के परिवार को भी बलूचिस्तान में नहीं रहने दिया गया स्विजलिन के जिनवा में मरी के पास A.B.P. नियूस पहुंचा जो भी खराबी इस रीजन में और दुनिया में वो फैलता पाकिस्तान से पाकिस्तान एक ऐसा कैंसर है जो इंफ्लूएंजा जैसे फैल रहा है ये हैं बलूचिस्तान के बड़े नेता और सेयुत राष्ट और मारवाधिकार संग्ठन में बलूचिस्तान के प्रतने थे महरान मरी अफगानिस्तान के काबुल में पैदा हुए महरान के पिताख खैर बक्ष मरी बलूचिस्तान के बड़े नेता थे बलूचिस्तान में बुक्टी और मर्री कभीले के लोगों में बरसो पुराना जगड़ा है लेकिन बलूचिस्तान की आजादी के लिए अब मर्री और बुक्टी एक है उसकी गवाह ये तस्वीरे है बराहमदक बुटी और महरान मरी एक साथ पाकिस्तान के जल्मों के खिलाफ साइउत राष्ट में लड़ाई लड़ रहे हैं महरान मरी बलूचिस्तान में बहुत कम रहे हैं लेकिन पाकिस्तान के अत्याचारों की कहानी उन्होंने अपने परिवार से सुनी और अब उसके खिलाफ लड़ रहे हैं बुटो जो पाकिस्तान में आया वो सब मरीयों के खून के प्यास रेते हैं हर मरशल लो अयूब खान से लेके बुटो बुटो से लेके मुशरफ इन्होंने मिलिट्री अपरेशन प्राइमेरिली मरी इस्तान में शुरू किया और मरी कभी लेके लोगों को मारना शुरू किया सेविन्टीज में मरीयों को हेलिकॉप्टर से पहंगते थे बुटो का पॉलिसी था इलिमिनेशन ओफ मरीज वो कहते थे वन मरी वन प्रॉब्लम नो मरी नो प्रॉब्लम महरान बताते हैं कि उन्हें बच्पन से बताया गया कि पाकिस्तान दुश्मन है और बड़े होकर उन्हें क्या करना है महरान मरी कहते हैं कि बलुचिस्तान में पाकिस्तान के आतंक के बारे में अब दुनिया जानने लगी है मैरे जैसा आदमी जो शायद बहुत कुछ ना कर सकता हो तो मैंने इंटरनेशन दुनिया का रुख किया जिदर मैं खुरी भी यहां बच्पन से आ रहे रहा था 2001 से मैं युनाइटिड नेशन, हुमन राइट्स कमिशन और सब कमिशन होता था वहां आया, यहां आया जी जिनिवा में हम जब यून में चलते हैं फिरते हैं लोग भी बलुचिस्तान इशू को जानते हैं बलुचिस्तान में पाकिस्तान के जुम का मुद्दा भारत भी जोर शोर से उठा रहा है महरान मर्री भी इसके लिए प्रधान मंत्री मोदी का शुक्रियादा कर रहे है जब से मोदी साब ने रेड फोर्ट पे ऐलान किया और बलुचिस्तान के हकुक और जुमों का एजार किया तो माशाला आप इदर देखें बलुचिस्तान काॉज इस बिंग प्रोमोटेट अन डिफरेंट स्केल नाव 1948 में पाकिस्तान ने फौच के दम पर बलुचिस्तान पर गबज़ा कर लिया था पाकिस्तान में ये कहा है ये भी समझ लीजिए पाकिस्तान की चार प्रमुक परांथ हैं पंजाब, सिंथ, खाइबर, पक्तुनवा और बलुचिस्तान इसके लावा फाटा का इलाका है जिसका प्रशासन सीधे पाकिस्तान के केंदर सरकार के अधीन है इसके लावा गिलगित और बलुचिस्तान का इलाका है जिने सुवायत प्रदेश कहा जाता है बलुचिस्तान पाकिस्तान का पश्चमी प्रांथ है जिसकी राधानी क्वेटा है इसकी सीमा एक और एरान से लगती है तो दूसरी तरफ अफगानिस्तान से आप देख रहे हैं एवीपी नियूज पर बड़ा खुलासा बलुचिस्तान में पाकिस्तान का जुल्म बेनकाव एवीपी नियूज ने बलुचिस्तान छोड़ने पर मजबूर हुए कई बड़े नेताओं और मानुआदिकार कारकरताओं को खोश निकाला है ये लोग यूरप में आ रहे हैं और बलुचिस्तान की आज़ादी के लड़ रहे हैं बलुचिस्तान के नेताओं ने पाकिस्तान के जुल्म की कहानी सुनाई है खुद पर और परिवार पर पाकिस्तानी पोश के कहर की दास्तान सुनाई है A.B.P. News ने स्वेजिलन में बुक्ती और महरान मर्री जैसे बड़े निताओं को खोजा और उन्होंने पाकिस्तान के आतंक की पूरी दास्तान सुनाई आप देखें बलुचिस्तान के निताओं की जुबानी पाकिस्तान के आतंकवाद की कहानी बरहाम दग बुक्ती और महरान मर्री जैसे हजारों लाकों लोग हैं जिन पर पाकिस्तान की फौज लगातार जुल्म सितम कर रही है कई परिवार पत्नी बच्चों को लेकर आज भी दर बदर की ठोकरे का रहे हैं कुछ ऐसे ही लोगों को शीला रावल ने स्विज जिलंड में खोश निकाला नाव शेरवास बुक्ती, गाउं पेलावाक देरा बुक्ती, राज बलुचिस्तान, देश पाकिस्तान पर पाकिस्तान को अपना मुल्क नहीं मानते हैं कि मजबूरन अभी भी मजबूरन कोई बोलता है कि वो यह पाकिस्तानी है हमें अच्छा नहीं लगता हम यह कहते हैं अभी हम खुद को बलुच कहते हैं लेकर पाइर की दुने आए दूसरे मुलक आए वो हमें बलुच तानी नहीं मानते मैं भी एक स्टुड़न था जो 2005 में हमारे घर में पक्षेन आर्मी तीन हेलीकटर से बंबारी किया गया वहां पर जो एंद्गर्द में परसी लोग थे काफि लोग थे पूरे एरिया में बंबारी किया गया वहां पर काफि लोग मारे गया काफी बार हमेरे गर पर अटेक हुए, सिर्फ मेरा नहीं, जो भी जितने भी रफूजी लोग हैं उद्धर, गर गर में अटेक किये हैं, तालबान के जरीए किये हैं, लोगों को पैसा दे कर लो हैं, अटेक किये हैं, और तो चोड़ों पंपार में खुद कुछ भी बेजा ग हमें देखें, और कुछ नहीं कर सकता, हमें गाली देता है, कि ये पाकिस्तान के खिलाफ हैं, लेकिन हम पाकिस्तान के खिलाफ नहीं हैं, हम पाकिस्तानी नहीं हैं, हम जबर्दसी कोई बोल हैं, आप पाकिस्तानी हैं, तो हम उसके खिलाफ हैं मेरे लिए सबसे बड़ा डरगुलामी है मैं अपने अब को समझता हूँ कि मैं एकडुलाम हूँ और मेरे लिए सबसे बड़ा डर है कि मेरा आने वाला जो नसल है वो भी गुलाम होगा और जब तक मैं जिन्दा हूँ मेरे मुझे से हजारों नوجवान बलोच जिन्दा हैं, उनका यही कोशिश होगा कि वो अपने लिए और अपने आने वाली नशनों के लिए उस दर को खतम करें. जी बलोच होने का दर्द मैं अची तरह जानता हूँ क्योंकि मैं इसी दोरान ही, मैं तकरिबन 11 साल का था जब बलोस्तान में उपरेशन शरू हुआ, जब हमारे लाके में बंबारी शरू हुआ, जो मिलिटरी आई और बंबार्टमेंट की, हमारे स्कूलों को, हमारे घरों को सब कुछ को तबा करके, वहां पे जो कबजा किया गया, और हमें मजबूर किया गया, कि हम वहां से निकलें, और अपनी जान बचाने के लिए दूसरे एंसों में जाएं, और जब तक हम वहां से बागते गए, तब तक हमें वो, हमें निशाना बनाते गए, नाम जमाल खान घर जाफरवा अब घर नहीं रहा क्योंकि पाकिस्तानी सेना ने घर में आग लगा दी तो मैंने बलुचस्तान छोड़ा था दोजार परामें के एक सुबा की वक्रता वहां पर पाकिस्तान की आर्मी हेलिकोप्टरों और नीचे जमीन गाड़ियों के साथ हमारे घर आए थे तो वहां के आगए घर में सारे जो चीज थे वो कुछ निकाला कुछ नहीं निकाला वो जूपड़ी थे सबको आख लगा दिया मेरे जो दादी था वो तक्रिबन 80 साल का था वो एक जूपड़ी में रह रहा था तो भाग नहीं सका वो जूपड़ी से निकल नहीं सका तो वहां पर जल गिया नाम काल बक्ष बुक्ती शहर डेरा बुक्ती काम बलोचो की आजादी की लड़ाई पाकिस्तान में ही जन्द में म्शूर लेखक तारिक फटावि बलोच प्टान की आजादी के लिए लड़ रहे हैं तारिक फटा भी इस वक्त स्विजिलन के जनवख में है नाम तारिक फत्ह जन्वस्थान कराची देश पाकिस्तान पर पाकिस्तान को अपना देश नहीं मानते लड़ाई पाकिस्तानियों के जिल्म के खिलाफ बलोच अबादी को अखिल देस मिलियन अबादी है और मुल्क उतना बड़ा है समझी फ्रांस यह पॉलिंड जैसा हर शक्स की जबान बद्ली जा रही है जहां जहां हाइवेज बना रहे हैं ताके तीन चीन अपनी जो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करनी है गवादर पोर्ट से उसे पचास-पचास मीज दोनों साइक पे जुगाबाद में हैं उनको उखाड के फिक रहे हैं आप कहां तक ही बरदाश करेंगे के एक पूरी जेनोसाइड हो किसी सहाफत का, किसी कल्चर का, किसी जबान का, किसी का उतना बैठने का और फिर वो भी आप करें इसलाम के नाम पे कि तुम हम बेतर हैं कि हमाँ पर आटम बम है और हम तुवारी और इनी की जबीन पे आटम बम टेस्टिंग भी भारत भी बलुचिस्तान में मानवादिकार उलंगन के बुद्धि को संखतरاش्ट में उठा चुका है, बलुचिस्तान पर भारत का रुख यह है कि पाकिस्तान को पहले अपने घर में मचे घमासान को संभालना चाहिए, ना कि उसे भारत के अभिन अंग कश्मीर की चिंता क कर निचाहिए.